घटे दामों पर चने में बेसन निर्माताओं की डिमांड आने और आवक कम रहने से भाव में हल्की रिकवरी देखने को मिल रही है। वहीं व्यापारियों का कहना है कि आगे त्योहारों को ध्यान में रखते हुए चने से बने उत्पाद, चना दाल और बेसन में डिमांड भरपूर रहने की उम्मीद है। ऐसे में चने के वर्तमान दामों में ज्यादा मंदी की उम्मीद कम है। माना जा रहा है कि नाफेड 2021 चना टेंडर सैंतालीस कम में पास नहीं करेगा। ऐसे में नाफेड के टेंडर पर भी चने की तेजी मंदी निर्भर करेगी। दूसरी ओर मैसूर में भी निचले दामों पर छुटपुट मांग निकलने से भाव में थोड़ा सुधार देखने को मिला। मसूर नीचे भाव पर छह हजार रुपये तो ऊपर में छह हजार पचास रुपये प्रति क्विंटल पर बिकती दिखाई दी है। वहीं तुअर दाल में मांग की कमी के चलते बाजार में स्टॉक अच्छा रहने से भाव में मंदी देखने को मिल रही है। वहीं इसे हफ्ते आयाती तुअर दाल में करीब दो सौ रुपये की गिरावट देखने को मिली है। ऐसे में बाजार जानकारों का कहना है कि त्योहारी सीजन के चलते चने की मांग निकलने से भाव को निचले स्तरों पर थोड़ा सपोर्ट मिलता दिखाई दे सकता है। Bureau report, market times TV.